हरी दाल ढकली बदाने की नि ने सबसे पहले हमने एक गोरी अरोकी डाल ली दी उसको मनेगे गुंटे पहले पानी दाल का प्लेगे ताह सीड़ούने कि nic डाल के बाद हमारी दाल अस तरहे से फूल गय creator की अब शाण इस दाल को यूजर कर लेंगे अब कम से कम हम इसमें 2 ग्लास पानी डुड़ हो सबства कंच को अब कम से कम इसमें 2 ग्लास पानी डॉल दिया है और बिल्कुल ऐसे ही दाल को पानी कर लें एक सीटी आरे पर गैस को बन कर देगे अगर आप दाल को तुरंत भीग होते हैं तो दाल में आप 2 सीटी लगाना और फिर दाल अच्छे से बॉयल हो जाएगे जब तक हमारी दाल बॉयल होगी तब तक हम दो की त्यारी कर लेते हैं दो बनाने के लिए हमने यहां पे लिए दो कप आटा और यहां पे लिए आधा कप बेशन हम आटे और बेशन को एक साथ मिक्स कर देंगे अब हम इसने डालेंगे बुना जीरा नमक हल्दी थोड़ी सी लाल मिर्च अब हम आटे को मिक्स करके अच्छा सा सक्त दो त्यार कर लेंगे अब हम आटे में एक चम मच रिपाइंट ओल डालेंगे छोटा चम मच और हम पानी डालकर आटे को गुन लेंगे यहां पर हमने डोगली के लिए बेशन आटे के अंदर डाला है वो अप्शनल है अगर आप डोगली के डोगो सिंपल आटे से बनाना चाहें तो बना सकते हैं अब हमने डोग को इतना सकत गुंद लिया है अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा रिफाइंड डोई लगा देंगे और आटे को दस मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ देंगे कूकर में सीती आ गई है हम गैस को बन कर देंगे डोगली की स्टपिंग बनाने की त्यारी कर लेते हैं हम यहां पर यहां पर हमने 5-6 बॉयल आलू लिये हैं अब हम इसके अंदर डालेंगे यह हमने मटर लिये ते फ्रेश हमने इसको पहले ही बॉयल कर लिया है इसमें डाल जालेंगे भुना जीरा, नारी मिर्च, चाट मसाला और गर्म मसाला, अरा धनिया, नम्म, थोड़ी सी लाल मिर्च, और हम सारे स्टापिंग के मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब हम दोटनी बनाने के तयारी कर लिते हैं हम स्टपिंग के चैक्छी चैसी अथ सी बॉल्स बना लेंगे जो हम धोक्ली तियार कर रहा हैं इस तरह से चोच चोटी बॉल्स बना के रख लेंगे When हutt है कि हम नीअ पर सारे स्टफिंग कीचोटी चोटी बोल्स बना लिया है अब हम ढोकली बना लेते LGBT को दोबारा से हम हाथ से मसर लेते हैं अथे को दो हिस्सो में बाट लेंगे उसे चंट ली पे करकर फेंसे गोल- अब हम आटे के ऐसे करके दो पार्ट कर लेंगे अब हम एक पार्ट को रख देंगे कपड़े से ढग देंगे और इस पार्ट के हम छोटी छोटी लोईया बना लेंगे अब हम चोटी पीस कर लेंगे ऐसे अब हम सारी यह जो लोईया बनाई है इनको साइट में रख देंगे एक एक करके हम इसके चोटी चोटी सी रोटी बेल लेंगे और थोड़ा सा रिफाइंड़ लगा लेंगे चकले पर अब हमें बस इतनी ही चोटी लोई पेलनी है और अब हम इसको हाथ पे उठा लेंगे अब हम इस पे जो स्टफ की अमने बुस्टाफिंग की बॉल बनाई थी वो इसके बीट में रफ देंगे ऐसे और अब इसको ऐसे करते वे अगूठे से दबाएंगे और ऐसे इसे प्लेटे डालते रहेंगे इसे करकर और इसको थोड़ा सा हम नीचे दबा देंगे इसे करके हम सारी डूबली त्यार करेंगे पर हम स्टपिंग की बॉल डालेंगे इसके अंदर थोड़ा से दबाएंगे और हाथ से थोड़ा सैसे करते हुए हम इसके अंदर प्लेटे डालते चले जाएंगे है कि फूना बन जाएगा ऐसे को से फ край को इसको आसे करतेंगे थोड़ा साम जिक्वाल को थे करेंगे ऐसे करकर हम सारी विल बना लींगे हमारी सारे डोकलियां बनकर त्यार हो गई है अब हम दाल की त्यारी कर लेते हैं यहां पर हमारी दाल अच्छे से बॉइल हो गई है अब हम दाल को हलकी गैस पर चड़ा देंगे और इसको बिल्कुल मिक्स होने तक पकाएंगे एक साइड हमारी दाल अच्छे से पकर यह हैं हम दुसरी साइड दाल की तड़की की त्यारी कर लेते हैं दाल को ऐसे घुमाते घुमाते थोड़ा सा हम घुटते रहेंगे राए में दो चम्मच्री पाइंड रोय डालेंगे तेल को थोड़ा सा अच्छे से गरम करेंगे अब हम तेल के अंदर डालेंगे साबुत लाल मेर्च पीजपता हमने चार लोंग लिए हैं 10 बारा काली मेर्च होब हम पीज़ेंगे कड़ी पत्ता कड़ी पत्ते को थोड़ा से तोड़ लेंगे हम जालेंगे सरसो दाना, मेथी दाना, हिंग और जीरा सारे खड़े मसालों में जब तक खुश्बू ना आए तब तक हमें इने प्राई करना है खड़े मसालों में से अच्छी से खुश्बू आनी लगी है हमने यहां पर लिया है पांच टिमाटर चार पांच हरे मिर्च और एक इंच अद्रक का टीस हमने सब को पीस कर यहां पर पेस्ट बना लिया है अब यह सारा पिसा हुआ तमाटर वाला मसाला हम तेल में डालेंगे हमने तमाटर को पांच साथ मिनट तक अच्छे से भूह लिया है तमाटर में पानी खतम हो गया है अब हम इसमें मसाले डालेंगे में डालेंगे आदा चमच हल्दी आदा चमच मिर्च धनिया पाउडर नमक नमक का में धियान रखना है क्योंकि हमने डो में भी नमक डाला था तो थोड़ा आप नमक कम ही डालें अगर कम हो तो बाद में डालें अब हम सारे मसाले को अच्छे से टमाटर के संग जूनेंगे यहां पर हमारी डाल भी अच्छे से पक गई है और हमने गैस को बन कर दिया है मसाला अच्छे से भून गया है अब हम इसके अंदर डाल डालेंगे अब हम तेजी रखेंगे और अब इसमें दो कप के करीबन पाड़ेंगे पाने डालेंगे अब हम इसमें डालेंगे इमलेका पल्प थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे कैस को हम मेडियम कर देंगे डाल मुबाल आ गया है अब हम इसमें डालेंगे डोकली अब हम थोड़ा सा हिला लेंगे दाल में दोपली डाल दी है अब दोपली के साथ दाल को पांच मिनट तक पकने देंगे दाल में धोपली फूल कर उपर आ चुकी है इसका मतलब हमारी धोपली पक चुकी है अब इसमें गरम मसाला डालेंगे और हरधनिया और हम गैस को कर देंगे बंद और हम इसे गर्मा गर्म सर्फ करेंगे कर दो पांच में पांच में आखर आखरा को प्राप्स के लिए आखर आखरालेंगे